लखीमपूर खीरी से बड़ी खाबर निम्बूवाबोज मरोचा में फिर देखा गया बाग, रामीनों में दहशत का माहौल पलिया कोतवाली क्षेत्र के ग्राम मरोचा निम्बूवाबोज में तीन दिन पूर बाग में एक दस वर्षिय बालक पर हमला कर मौत के घाट उतार दिया था जिससे सुमबार की दोपेहर एक बजे फिर उसी घटना स्थल पर लोगों ने देखा बाग रहवीरों व ग्रामीनों में दहशत का माहौल मौके पर वन विभाग टीम व भारी भी मौजूद वहीं अब बाग की सुचना मरोचा में पाए जाने पर पलिया प्रभारी रेंजर रमेश जंद मौर्यप फारिस्ट राकेश कुमार सहिव टीम मौके पर पहुंच ग्रामीनों को सतर्प करते हुए करहाथी से कर रहे पेट्रोलिंग पर अभी तक वन विभाग को सफलता नहीं मिली है अब देखना यह है कि कब वन विभाग को सफलता मिलती लगीम पूल खीरी शिवंका शिअपकी रिपोर्ट